इकोनॉमिक इंपोर्टेंस के बर्ड्स का अध्ययन किया जाता है, यानी उन पक्षियों को शामिल किया जाता है जो कि मानव के लिए आर्थिक लाभ के लिए होते हैं। जैसे आपसे सिंपल क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि निम्न में से पोल्ट्री में शामिल पक्षी है और उसमें ऑप्शन में दे दे मोर, तोता यानी पैरेट, तो ये जो पक्षी हैं, ये बर्ड्स हैं, वो पोल्ट्री में शामिल नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि आपको पता है पिकॉक नेशनल बर्ड है। तो जिस तरह से हम पढ़ते हैं लाइव स्टॉक, सिंपल सा क्वेश्चन आ जाता है, निम्न में से, निम्न में से पोल्ट्री में शामिल पक्षी नहीं है या पोल्ट्री पक्षी नहीं है। तो ऑप्शन में आपको दे दिया, तो ऑप्शन में जैसे मोर दे दिया, पिकॉक, या फिर दे दिया आपको पैरट यानी तोता। तो इस तरह के जो पक्षी जिनको, जिनके मांस और एग्स का उपयोग नहीं किया जाता है, उनको पोल्ट्री में शामिल नहीं किया जाता है। इसी तरह से एक क्वेश्चन लाइव स्टॉक का भी बनता है। आपको पता है आर्थिक लाभ के लिए पाले जाने वाले जो पशु होते हैं, एनिमल होते हैं, उनको लाइव स्टॉक कहते हैं। तो जैसे निम्न में से लाइव स्टॉक में शामिल नहीं है, which of the following not included in livestock, तो लाइव स्टॉक में कौन नहीं है? नहीं है। तो ऑप्शन में आपको दे दिया बिल्ली, कुत्ता। तो इस तरह के जो जानवर हैं, बिल्ली है, कुत्ता है, या फिर सियार है, या खरगोश है, तो इस तरह के जो एनिमल्स हैं वो शामिल नहीं होते। आगे हम बात करते हैं पोल्ट्री से संबंधित कुछ टर्मिनोलॉजी हम पढ़ रहे थे। तो पोल्ट्री या मुर्गी, यानी सबसे ज्यादा पोल्ट्री के अंदर कौन सा पक्षी है? मुर्गी। और मुर्गी के द्वारा सबसे ज्यादा मांस और अंडा उत्पादन किया जाता है। पूरे विश्व भर में हम देखें तो गैलस गैलस डोमेस्टिकस है, सबसे ज्यादा इसकी रियरिंग की जाती है, सबसे ज्यादा एग प्रोडक्शन इसी के द्वारा किया जाता है, सबसे ज्यादा मीट प्रोडक्शन इसी के द्वारा किया जाता है। इसमें अलग-अलग ब्रीड्स हो सकती हैं क्षेत्र वाइज पूरे वर्ल्ड में। जैसे भारत में देसी नस्लें हैं, कड़कनाथ है, असील है, चीतागोंग या मलाया है, इस तरह की जो देशी नस्लें हैं। और विदेशी नस्लें होती हैं जैसे प्लीमोथ रॉक है या फिर वाइट लेगॉर्न है जो कि सबसे ज़्यादा अंडे देती है। तो इनका क्लासिफिकेशन ब्रीड्स का हम बाद में पढ़ेंगे, पहले हम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इसके डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने कल लेइंग की डेफिनेशन पढ़ ली थी। लेइंग का मतलब क्या होता है? मुर्गी द्वारा अंडा देने की क्रिया, अंडा देने की क्रिया। और आपको पता है मुर्गी द्वारा अंडा देने की क्रिया एक तरह से प्रसव जैसी क्रिया है या पार्चुरेशन जैसी क्रिया है। प्रसव में जो स्तनधारी जंतुओं की मादा द्वारा बच्चा अपने जनन नाल के रास्ते बाहर निकाल जा, निकाला जाता है, उसमें और अंडा देने में क्या फर्क होता है? देखिए, प्रसव में जो बच्चा निकलता है वो पूर्णतया मैच्योर होता है, यानी वो बाह्य वातावरण में जी सकता है। मुर्गी द्वारा जो अंडा निकाला जा, जाता है वो निषेचित हो भी सकता है और अनिषेचित भी हो सकता है, यानी कि वो फर्टिलाइज और अनफर्टिलाइज दोनों तरह का हो सकता है। अगर मुर्गी की मेटिंग कॉक से, यानी हैन की मेटिंग कॉक से हुई है, तो इस तरह से फर्टिलाइजेशन हुआ है तो फर्टिलाइज एग ले करेगी मुर्गी, और उस फर्टिलाइज एग में, उस अंडे में कुछ फर्क होता है, उसके अंदर चूजा डेवलप होता है, और अनिषेचित अंडा है उसमें चूजा डेवलप नहीं होता। आपको एग की स्ट्रक्चर तो मालूम होगी, एग में क्या-क्या होता है। देखिए इस तरह से ये एग सेल होता है और एग सेल के अंदर ये व्हाइट एल्ब्यूमिन होता है, ये एग व्हाइट होता है इस तरह से। और एग व्हाइट के अंदर आपको पता है क्या होता है, बिल्कुल मिड में इस तरह से क्या होता है, ये योक होता है, यानी पीतक होता है। और अगर हम बात करें यहाँ पर तो सेल मेम्ब्रेन होती है एग की, इस तरह से जस्ट इस एग सेल के नीचे, और इस तरह से इधर एयर स्पेस होता है इस तरह से। और ये जो एग सेल है या एग की जो सेल मेम्ब्रेन है, इस तरह से ये योक से इस तरह से एक स्ट्रक्चर से जुड़ी हुई होती है, इसको बोलते हैं चलाजा।
ये योक होता है। इसका परसेंटेज अगर हम देखें तो ये होता है 32 परसेंट और ये एल्ब्यूमिन जो होता है ये 58 परसेंट होता है, एक्सेल है ये 11 परसेंट होता है और इस तरह से इसकी स्ट्रक्चर होती है। अब हम बात कर रहे हैं निषेचित और अनिषेचित अंडों की। जो मार्केट में अंडे बिकने के लिए आते हैं, जो मार्केट में सेल के लिए एग आते हैं, वो अनिषेचित होते हैं। और फर्टिलाइज जो एग होता है उसमें आपको पता है एक निश्चित समय बाद, यानी जैसे मुर्गी की बात करें तो मुर्गी ने जैसे अंडा दिया लेइंग की आज, तो 21 दिन बाद इसमें से क्या निकलेगा, चूजा निकलेगा 21 दिन बाद। तो ये जो समय है इसे कहते हैं इंक्यूबेशन पीरियड। इंक्यूबेशन पीरियड जैसे आपने सुना होगा बीमारी के लिए भी इंक्यूबेशन पीरियड होता है। किसी भी रोग कारक या बीमारी के जो कीटाणु शरीर में जाने के बाद रोग के या उस बीमारी के प्रथम लक्षण प्रकट होते हैं, उसके बीच का जो समय होता है वो इंक्यूबेशन पीरियड कहलाता है। इंक्यूबेशन का मतलब कुछ न कुछ अंदर ही अंदर हो रहा है, अंदर ही अंदर इंक्यूबेट हो रहा है। अब एग के अंदर हमें दिखाई नहीं देता, एग के अंदर चूजा विकसित हो रहा होता है, जो छोटा स्मॉल चिक है वो डेवलप हो रहा होता है, तो उसको डेवलप होने में 21 दिन का समय लग जाता है। तो हमने मैमल्स से इस पोल्ट्री की तुलना की तो कि मैमल्स में तो बच्चा बन करके और बाहर आता है, जबकि पोल्ट्री के द्वारा या पक्षियों के द्वारा, बर्ड्स के द्वारा जो एग बाहर दिया जाता है उसी एग के अंदर उस चूजे का विकास होता है। फिर इस एग से जैसे फुल डेवलप हो गया चिक, तो इस एग से ये चिक है या फिर ये चूजा है, ये बाहर आता है इसके सेल को फोड़ करके। अगर हम बायोलॉजिकली बात करें तो इसके अंदर काफ़ी सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं एग के अंदर। आपको पता है एग की जो प्रोटीन होती है वो आइडियल प्रोटीन या आदर्श प्रोटीन मानी जाती है, आदर्श प्रोटीन कह सकते हैं हम। और आदर्श प्रोटीन वो प्रोटीन होती है जिसकी बायोलॉजिकल वैल्यू 100 होती है। बायोलॉजिकल वैल्यू न्यूट्रिशन के हिसाब से 100 बायोलॉजिकल वैल्यू वाली जो प्रोटीन होती है उसको हम आदर्श प्रोटीन या आइडियल प्रोटीन कहते हैं। तो एग अपने आप में कंप्लीट फूड है, बहुत अच्छा न्यूट्री न्यूट्रिशन का एक स्रोत है, तभी तो जाकर के इसमें चिक डेवलप होता है। जो फर्टिलाइज एग होता है उसमें चूजा डेवलप होता है, वह चूजा इस न्यूट्रिएंट्स को, ये एग वाइट है, एल्ब्यूमिन है, योक है, इन सब का उपयोग कर लेता है। तो अगर हम आ, वेट की बात करें तो जिस दिन मुर्गी ने अंडा दिया था उस दिन से लेकर के और जिस दिन चूजा निकल रहा है उसमें से, यानी 21 दिन बाद, तो इस एग का वेट घट जाता है। एवरेज रूप, एवरेज हम बात करें तो देखिए मुर्गी जो अंडा देती है उसका एवरेज वेट 50 से अट्ठावन ग्राम होता है। अगर मान लीजिए अट्ठावन ग्राम से ज़्यादा है, 65 ग्राम से भी अबो है, तो उसे हम जंबो एग कहते हैं। तो ये एग का वेट होता है अप्रोक्सीमेट। और जब इसमें से जो चूजा निकलता है उसका हम वेट करते हैं तो इस एग के टोटल वेट से कहीं कम बैठता है। इसका कारण आपको पता होगा, एग के अंदर बाहर से कोई न्यूट्रिएंट्स हम एंटर नहीं करा रहे, तो एग के अंदर जो भी पोषक पदार्थ हैं उसको चूजे ने उपयोग में लिए अपने शरीर के निर्माण में, और उस समय कुछ मेटाबॉलिक रिएक्शंस हो रही होती हैं। और आपको पता है किसी भी जीव के द्वारा कोई भी न्यूट्रिएंट्स यदि आइसोलेट कंडीशंस में अगर उसके द्वारा यूज किए तो आ, कुछ ऊर्जा के रूप में, उष्मा के रूप में हीट का लॉस होता है, और जो वो ऑर्गेनिक सब्सटेंस है, कार्बनिक पदार्थ है, उनके वेट में मेटाबॉलिज्म की वजह से कमी आती है। ठीक है, ये बात हमने आ, की कि भाई वजन घट जाएगा, बिल्कुल घट जाएगा, और ये एक्सेल भी हट जाता है जो कि 11% होता है। आपको पता है ये एक्सेल में होता क्या है? एक्सेल में कैल्शियम कार्बोनेट होता है सबसे ज्यादा, C A C O three calcium carbonate, जो कि लगभग 94% तक होता है। फिर मैग्नीशियम कार्बोनेट भी होता है इसमें लगभग 1% के आसपास, और जो 4% होता है वो ऑर्गेनिक सब्सटेंस होते हैं इसमें, कितना परसेंट? 4%। तो ये एग सेल का कंपोजिशन होता है, अंडे का जो कवच होता है। इस अंडे के कवच में बारीक बारीक छिद्र भी होते हैं, बिल्कुल छोटे छोटे छेद होते हैं हजारों की संख्या में। इन छोटे छोटे छेदों से ये अंदर जो डेवलप हो रहा होता है चूजा, वो ऑक्सीजन लेता है और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर छोड़ता है। कभी-कभी ये अंडा जो है, आपको पता है मुर्गी में अंडे को आने के लिए और बीट को यानी मल को आने के लिए, अपशिष्ट पदार्थों को आने के लिए या डाइजेस्टिव एक्सक्रीटा को आने के लिए और यूरिन को आने के लिए एक कॉमन एक छिद्र होता है जिसको हम क्लोएका या अवस्कर छिद्र कहते हैं।
इस अवस्कर छिद्र से तीनों चीजें बाहर आती है, तो कहीं न कहीं इस एग सेल के अंदर जो छिद्र हम बता रहे हैं, इन छिद्रों में से बैक्टीरिया के अंदर घुसने के चांसेस रहते हैं। हालाँकि अंदर ये एग सेल मेम्ब्रेन होती है, वो एग सेल मेम्ब्रेन अंदर पेनिट्रेट नहीं करने देती, लेकिन जस्ट एग सेल के नीचे बैक्टीरिया हो सकते हैं। इसीलिए कई लोग जो है इन एग्स को कच्चा खाते हैं, तो उसका आ, उनको नुकसान होता है। ये इकोलाई, साल्मोनेला, प्रोटियस, इस तरह के जो इंटेस्टाइनल बैक्टीरिया होते हैं जो बीट में या मल में हो सकते हैं। आपको पता है चाहे पोल्ट्री हो और चाहे कैटल हो, चाहे बफेलो हो, चाहे ह्यूमन हो, इन सभी के इंटेस्टाइन में <clears throat> ये ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया जो एंट्रोबैक्टीरियासी फैमिली के होते हैं, इकोलाई, साल्मोनेला, ये बैक्टीरिया हो सकते हैं। और ये बैक्टीरिया क्या कॉज करते हैं? ये डिसेंट्री, डायरिया कॉज करते हैं, डाइजेस्टिव डिस्टर्बेंस कॉज करते हैं। तो इस तरह से कच्चा अंडा कई लोग दूध में खाते हैं, तो इसको इस एग सेल से बैक्टीरिया उस आ, खाने वाले के शरीर में जा सकते हैं और डायरिया कॉज कर सकते हैं। दूसरी बात, कच्चा अंडा की बात आ गई तो कच्चे अंडे में एक एविडिन नाम का, आपको पता होगा, एविडिन नाम का एक एंटी न्यूट्रिशनल फैक्टर होता है। एनिमल न्यूट्रिशन में हम पढ़ते हैं एंटी न्यूट्रिशनल फैक्टर क्या होते हैं, ऐसे पदार्थ जो कि शरीर में जाकर के और शरीर को नुकसान करते हैं, जो कि पोषक पदार्थों में या खाने में मौजूद होते हैं, उनको हम एंटी न्यूट्रिशनल फैक्टर्स कहते हैं। तो ये एविडिन जो क्या करता है, एविडिन विटामिन, आप लोग बताइए कौन से विटामिन को कम करता है, ताकि लाइव क्लास में पता रहे आप वास्तव में ध्यान दे रहे हैं कि कौन से विटामिन की कमी करता है ये जो एविडिन है, जो एंटी न्यूट्रिशनल फैक्टर है, वो किसकी कमी करता है। बताएँ भाई कौन से विटामिन को ये डिस्ट्रॉय करता है। बिल्कुल सही है, मोनू गुजर ने बताया बायोटिन। मनीषा, प्रेमकांत, बिल्कुल बी सेवन भी बोल सकते हैं हम बायोटिन को। संदीप पाटीदार, बायोटिन बिल्कुल ठीक है। पवन, वेरी गुड, सभी ने बता दिया कि बायोटिन क्या होता है। आपको बताया विटामिन बी सेवन को हम बायोटिन भी कहते हैं और इसी को anti egg white injury factor भी कहते हैं। बिल्कुल अच्छी बात है। तो ये हमने एग सेल की बात कर ली कि इसमें से अंडा सांस लेता है, ऑक्सीजन को अंदर लेता है और ऑक्सीजन को बाहर, कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर छोड़ता है। अंदर क्या डेवलप हो रहा होता है, चूजा विकसित हो रहा होता है। <clears throat> अब हमने बताया कि इंक्यूबेशन पीरियड क्या होता है, जिस दिन एग दिया यानी अंडा लेइंग किया उस दिन से लेकर के उसमें से चूजा निकला तब तक का समय। अब हम कैसे जांचें कि कौन सा अंडा फर्टिलाइज है और कौन सा अनफर्टिलाइज या नॉन फर्टिलाइज है। तो जो फर्टिलाइज अंडा है, निषेचित अंडा है, उसको हम कैंडलिंग की सहायता से, एक कैंडलिंग, कैंडलिंग क्या होती है, कैंडल का मतलब होता है मोमबत्ती, और कैंडलिंग का मतलब पुराने समय में जब मोमबत्ती ही चलती थी, यानी कि टॉर्च नहीं थी, जब क्या करते थे, मोमबत्ती जला करके और इस एग को यहाँ रख करके और यहाँ आँखों से इधर से देखते थे, तो प्रकाश की किरण इस अंडे को क्रॉस करके और आँखों तक आती थी और इसकी स्ट्रक्चर का हमें पता लग जाता था। इसी को हम क्या कहते हैं, कैंडलिंग। तो कैंडलिंग एक विधि है जिसके द्वारा हम अंडे की आंतरिक संरचना, इंटरनल स्ट्रक्चर को हम बिल्कुल ग्रॉसली हम देख सकते हैं, मोटी-मोटी चीजें दिख जाएँगी। बिल्कुल हम ये नहीं कह सकते कि हम कैंडलिंग के द्वारा एक-एक छोटी-मोटी स्ट्रक्चर का हम पता कर सकते हैं, इतना नहीं। लेकिन एग के अंदर यदि कोई पैरासाइट है, परजीवी है, एग सेल यदि कहीं से क्रैक है, अंडे का कवच कहीं से टूटा हुआ है, अंडा सड़ा हुआ है, या अंडे के अंदर कहीं कोई मीट स्पॉट या ब्लड स्पॉट है, या फिर एग फर्टिलाइज्ड है या नॉन फर्टिलाइज्ड है, इन सब छोटी मोटी बातों का हम इस तरह से लाइट के सामने रख करके और हम पता कर सकते हैं। अब देखिए आजकल जो कैंडलर है वो उसमें ये मोमबत्ती की ज़रूरत नहीं पड़ती। आजकल इस तरह से कैंडलर्स आते हैं, इस तरह के टॉर्चनुमा, इस तरह के, जिसमें एग को यहाँ प्लेस कर देते हैं और इस टॉर्च को जलाते हैं तो ये लाइट इसमें से क्रॉस होती है, तो जो आंतरिक संरचना या इंटरनल स्ट्रक्चर है बिल्कुल क्लियरली विजिबल होती है। जैसे हम कई बार टॉर्च होती है और उस टॉर्च को हम हाथ पर यहाँ लगाते हैं तो हमारे हाथ में रेड रेड सा ये दिखाई देता है, पूरा इंटरनल जो स्ट्रक्चर है वो लगभग विजिबल हो जाती है, लगभग विजिबल हो जाती है। हाँ भाई, तो ये हो गया छोटी मोटी बातें हमने की कि भाई फर्टिलाइज और नॉन फर्टिलाइज। अब देखो अनिषेचित अंडे को फार्मिंग अंडा कहा जाता है और इसे मार्केट में बेचा जाता है और इसे खाया जाता है।
यदि कोई जीव अनिषेचित अंडे देता है, यानी अंडे तो देता है, मुर्गी भी देती है और जो इंसेक्ट्स हैं वो भी देते हैं बिना निषेचन के, कोई नर की जरूरत नहीं होती, कोई मेल की जरूरत नहीं होती और मादा अपने आप अंडे दे देती है। मुर्गी में भी यही होता है, यदि मेल से मेटिंग होगी तो वो फर्टिलाइज एग देगी, अन्यथा नॉन फर्टिलाइज एग देगी। तो हनी बी के कंडीशन में आपको पता है जो मधुमक्खी जो है वो अनिषेचित अंडों को छत्ते में देती है, जो जिसको हम रानी मधुमक्खी कहते हैं। रानी मधुमक्खी अनिषेचित अंडों को देती है। अब वो अनिषेचित अंडे हैं वो ड्रोन में बदल जाते हैं, यानी नर में बदल जाते हैं। और जो निषेचित अंडे होते हैं यानी फर्टिलाइज एग होते हैं, उनसे दो प्रकार की दो प्रकार के जीव बनते हैं। जिन निषेचित अंडों को रॉयल जेली पिला दी जाती है वो तो रानी मधुमक्खी बनती है, और जिन निषेचित अंडों को रॉयल जेली नहीं पिलाई जाती है वो क्या बनते हैं, श्रमिक बनते हैं। यानी एक तरह से मधुमक्खी भी क्या है, सामाजिक कीट है। हम यहाँ पर एक डेफिनेशन बताने के लिए मधुमक्खी पर आए हैं। मधुमक्खी में क्रोमोसोम्स का ध्यान रखना है आपको। फीमेल के अंदर या फर्टिलाइज जो होती है उसमें 32 क्रोमोसोम्स और 16 होते हैं मेल के अंदर, यानी नर के अंदर गुणसूत्रों की संख्या आधी होती है क्योंकि वो पार्थेनोजेनेसिस से विकसित हुए हैं। अब ये पार्थेनोजेनेसिस क्या होती है? बिना निषेचन के किसी अंडे से आ, किसी जीव का विकास होना पार्थेनोजेनेसिस या अनिषेक जनन कहलाता है। तो पार्थेनोजेनेसिस का मतलब हमने पढ़ा कि बिना निषेचन का के आ, क्या विकसित होना, बच्चा विकसित होना। हाँ भाई, अब हम इसी पोल्ट्री साइंस में एक नई डेफिनेशन पढ़ रहे हैं, ब्रूडिंग। ब्रूडिंग आपको क्या मालूम है इसके बारे में? अब तक होगा ब्रूडिंग क्या होती है। तो देखिए ब्रूडिंग का मतलब क्या होता है, और एक है इंक्यूबेशन। इंक्यूबेशन के बारे में हमने पढ़ लिया अभी कि जैसे मुर्गी ने अंडा दिया, इस अंडे के अंदर यदि चूजा विकसित हो रहा है। तो ये जो 21 दिन मुर्गी के केस में और बत्तख के केस में 28 दिन, और यदि हम तीतर की बात करें तो तीतर में 17 दिन। तो ये तो है फाउल के लिए, फाउल के लिए, ये है डक के लिए और ये है तीतर के लिए यानी क्वेल के लिए। तो क्वेल के लिए आपको पता है क्वेल को हम कोट्रोनिक्स कोट्रोनिक्स जेपोनिका कहते हैं। इसे हम क्या कहते हैं? तीतर या फिर बटेर भी कहते हैं। इस और इसमें सबसे जो अच्छी क्वालिटी जो होती है वो क्वालिटी होती है वो जापानी क्वेल की होती है, जिसको हम कोट्रोनिक्स, जिसको कोट्रोनिक्स जैपोनिका कहते हैं। तो ये बटेर जो होता है एक छोटा पक्षी होता है, इसके अंडे का साइज भी बिल्कुल 10 ग्राम से लेकर के और 20 ग्राम तक होता है, बिल्कुल छोटा अंडा होता है। लेकिन इसका जो मीट होता है कोलेस्ट्रॉल में कम होता है, फैट में कम होता है और बहुत ही अच्छा लीन मीट होता है और इन और पक्षियों से ज़्यादा न्यूट्रिटिव होता है। इसलिए क्वेल की फार्मिंग भी आजकल पोल्ट्री इंडस्ट्री में खूब की जा रही है, क्वेल यानी तीतर का पालन। और प्राकृतिक रूप से तो आपने देखा ही होगा तीतर या क्वेल पाए जाते हैं अपने उत्तरी जो राज्य हैं उनमें। बतख आपको पता होगा इसके अंडे का इंक्यूबेशन पीरियड कितना होता है? 28 दिन। तो हम ये बता रहे थे इंक्यूबेशन क्या होता है, इस अंडे के अंदर जो चूजा डेवलप होता है, इस चूजा डेवलप होने में कितना समय लगा? 21 दिन। तो देखिए ये चूजा कब डेवलप होगा, इस चीज को आप ध्यान रखना कि यदि फर्टिलाइज एग दे दिया, इसके ऊपर मुर्गी नहीं बैठी, तो इस अंडे के अंदर चूजा विकसित नहीं होगा। अंडा देने से ही मतलब नहीं है, अंडा देने के बाद इसके ऊपर मुर्गी का बैठना या मुर्गे का बैठना भी जरूरी होता है। कई नस्लों में कुछ कॉक भी बैठते हैं और बैठ करके इसको क्या देते हैं? टेम्परेचर देते हैं। टेम्परेचर या शरीर की उष्मा इसको देते हैं, तब जाकर के इसका विकास होता है चूजे का। तो ये जो पीरियड होता है इसको कहते हैं अंडे का सेहना, अंडे को सेहना।
क्योंकि इसको टेम्परेचर देने से ही इसमें से चूजा निकलेगा। और ये टेम्परेचर, ये कार्बन डाइऑक्साइड यदि ये हम कृत्रिम रूप से दें, क्योंकि जब मुर्गी अपने पंखों के नीचे उस अंडे को लेकर के बैठेगी तो कहीं न कहीं वहाँ पर ऑक्सीजन की कमी आएगी, कार्बन डाइऑक्साइड की अधिकता होएगी, कुछ मॉइस्चर की अधिकता होएगी और साथ ही साथ उस अंडे को टेम्परेचर मिलेगा जिससे उसके अंदर चूजे का विकास होगा। कई बार हम देखते हैं हमारे घरों में कुछ पक्षी अंडे दे जाते हैं, चाहे भले वो फर्टिलाइज हो, यदि हम उसके घोंसले को बिल्कुल शुरुआती अवस्था में उस मुर्गी से या उस पक्षी से, उस कबूतर से अलग कर देते हैं तो ज़्यादातर उसमें क्या है, चूजे का विकास नहीं होता, क्योंकि उसको टेम्परेचर चाहिए होता है। तो ये वाला जो पीरियड होता है 21 दिन का, 28 दिन का, 17 दिन का, अलग अलग अंडे के केस में अलग अलग ये टाइम जो होता है, ये होता है इंक्यूबेशन पीरियड। तो इंक्यूबेटर्स क्या होते हैं? इंक्यूबेटर वे उपकरण होते हैं जिनमें इंक्यूबेशन कराया जाता है। जो फर्टिलाइज एग होते हैं उन फर्टिलाइज एग को इन इंक्यूबेटर्स में रखा जाता है। देखिए कैसे होते हैं, इस तरह से ट्रे होती है, इन ट्रे के अंदर ऐसे खांचे बने होते हैं जिनके अंदर ऐसे एग रख दिए जाते हैं और हम उस मुर्गी के ऊपर बिल्कुल भी बर्डन नहीं डालते कि आ, मुर्गी तू अंडे पे बैठ और इसमें से चूजा निकले तब तक तू इसका ध्यान रख। नहीं, हम तो उनका टाइम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं कराना चाहते, इसलिए उनको तो बिल्कुल एग लेकर के और हम आगे की प्रोसेस हम करते हैं पोल्ट्री फार्म्स में, बड़े-बड़े फार्म्स में, ताकि उन मुर्गियों को दाना चुगने के लिए टाइम मिले, रेस्ट करने के टाइम मिले और और एग प्रोडक्शन हो सके। और हम जो है मैनुअली उन एग्स को इंक्यूबेटर्स में रखते हैं सेफ्टी के साथ, और उनमें से क्या निकलते हैं, चूजे निकलते हैं। तो ये इंक्यूबेटर्स का काम होता है। इसमें टेम्परेचर दिया जाता है आर्टिफिशियल, कृत्रिम रूप से, और उसमें से फिर क्या है, चूजा निकलता है। यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं ब्रूडिंग। ब्रूडिंग क्या होती है? तो देखिए जब चूजा निकल गया, छोटा सा ये चूजा निकल गया, ये निकल गया, अंडे में से निकला अभी अभी ये। और आपको पता होना चाहिए जब ये अंडे में से निकलता है तब ये बहुत नन्हा छोटा होता है और इसके दिमाग में, इसके ब्रेन में जो हाइपोथैलेमस भाग है वो विकसित नहीं होता। हाइपोथैलेमस आपको पता है ये जो पार्ट है, थैलेमस का नीचे वाला भाग है, काफी इंपॉर्टेंट पार्ट है ब्रेन में, मस्तिष्क में। यह हाइपोथैलेमस भाग तापमान नियंत्रण का केंद्र है। शरीर का तापमान चाहे वो किसी भी जानवर का हो, मैमल्स का हो, जिसमें ये हाइपोथैलेमस डेवलप होता है, उनके शरीर का तापमान फिक्स होता है। जैसे गाय की बात करें 101.5, मानव की बात करें तो मानव या ह्यूमन का जो टेम्परेचर होता है 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट में है, आप सेंटीग्रेड में भी कर सकते हो। मुर्गी की खुद की बात करें तो मुर्गी का 107 या 106.5 डिग्री फ़ारेनहाइट। ऐसे ही हम बात करते हैं बकरी का, तो देखिए 102 पॉइंट ये ये होता है। अब ये ज़्यादातर इनमें एक तो बर्ड है, बाकी सब मैमल्स हैं। तो ऐसे जीव जिनके शरीर का तापमान फिक्स होता है उनको हम होम्योथर्मल कहते हैं, समतापी जंतु कहते हैं, या उनको हम वार्म ब्लडेड एनिमल्स कहते हैं, यानी गर्म रुधिर वाले प्राणी या गर्म रुधिर वाले जंतु हम उनको कहते हैं। <clears throat> तो आप ध्यान दीजिएगा, मुर्गी में शुरुआती अवस्था में यानी चूजे वाली अवस्था में उन उसके दिमाग में यह हाइपोथैलेमस विकसित नहीं था, लेकिन बाद में ये डेवलप हो जाता है। इसलिए मुर्गी का टेम्परेचर कंट्रोल का जो आ, मशीन है, जो हम अंग बोल सकते हैं हाइपोथैलेमस, वो बाद में जाकर के विकसित होता है। तो शुरुआती अवस्था में विकसित नहीं होता है, उस केस में हम चूजों की केयर करते हैं, उन चूजों को कृत्रिम रूप से हम टेम्परेचर देते हैं और कृत्रिम रूप से ये टेम्परेचर देना ही ब्रूडिंग कहलाता है। आर्टिफिशियली हम उनको टेम्परेचर देते हैं। आपने सुना होगा कुछ ब्रूडी हैंस होती हैं। ब्रूडी हैंस का काम होता है छोटे छोटे चूजों को अपने पंखों में समेट करके बैठना। तो ऐसी आ, ऐसी बर्ड्स या ऐसे पक्षी या ऐसी फाउल जो क्या करती हैं, चूजों को टेम्परेचर देती है अपने शरीर से, तो उनको हम ब्रूडी कहते हैं। ब्रूडी भी, ब्रूडिंग की क्रिया करने वाली कौन होगी? ब्रूडी कहेगी, ब्रूडी हो गई। अब <clears throat> ये जो ब्रूडिंग की क्रिया है वो कैसे की जाती है? तो देखिए ब्रूडर में ये ब्रूडिंग की क्रिया की जाती है। एक उपकरण आता है, उसको हम क्या कहते हैं? ब्रूडर। और ब्रूडर में क्या किया जाता है, इस तरह से एक हॉफर होता है, इसमें ऐसे बल्ब लगा दिए जाते हैं और नीचे इस तरह का बना हुआ एक चिक गार्ड एक बर्तन समझ लो या एक एरिया समझ लो, इस एरिया में चूजे रखे जाते हैं, लगभग 250 चूजे रखे जाते हैं एक ब्रूडिंग यूनिट में। और इसमें ये चूजे हैं, इन चूजों को इन विद्युत बल्ब की सहायता से हम दोनों चीजें दे रहे हैं, एक तो प्रकाश दे रहे हैं और साथ ही साथ क्या दे रहे हैं हम इनको, हीट दे रहे हैं, टेम्परेचर दे रहे हैं। आपको पता है 60 वाट के जो बल्ब होते हैं वो काम में लिए जाते हैं। हमने कहा कि मुर्गी को हमने चुगने के लिए छोड़ दिया और उसके बच्चों को हम कृत्रिम रूप से टेम्परेचर दे रहे हैं। तो ये जो मशीन है, ये उपकरण है, इसको हम क्या कहते हैं, ब्रूडर। और ब्रूडर के ऊपर वाला भाग जो कि शंकुनुमा होता है, इसको हॉपर कहते हैं। और इसमें इन चूजों को रखा जाता है। यहाँ पर दाना पानी सब व्यवस्था होती है चूजे के लिए। और प्रकाश जब ज़्यादा देते हैं हम तो ये ज़्यादा देर तक क्या है, चुगते हैं, ज़्यादा देर तक दाना चुगते हैं तो तेज़ी से ये बढ़ते हैं। और आपको पता है इन्हीं चूजों से ब्रॉयलर्स बनते हैं, ब्रॉयलर्स इन्हीं में से तैयार किए जाते हैं। ब्रॉयलर्स क्या होते हैं? ऐसे बर्ड्स या ऐसे चूजे या ऐसे बच्चे जिनको काई के लिए पाला जाता है, मांस के लिए पाला जाता है। छः से आठ सप्ताह के होते हैं और लगभग डेढ़ से दो किलोग्राम इनका वजन होता है, उनको हम ब्रॉयलर्स कहते हैं। तो मांस के लिए पाले जाने वाले चूजे जिनका वजन डेढ़ से एक पॉइंट पाँच से दो किलोग्राम तथा जिनकी उम्र छः से आठ सप्ताह होती है, जिनकी स्टर्नम लचीली होती है, जिनका मांस काफी लीन होता है, ऐसे चूजों को ब्रॉयलर्स कहते हैं। और ब्रॉयलर्स बहुत तेजी से ग्रो करते हैं। आपको पता होगा ब्रॉयलर्स को आ, मांस के लिए पाला जाता है। तो यहाँ पर हमने पढ़ लिया कि भाई इंक्यूबेशन क्या होता है, ब्रूडिंग क्या होता है। ब्रूडिंग जो है शुरुआती अवस्था में चूजों को कृत्रिम रूप से टेम्परेचर देना है और बाद में तो उनके दिमाग का जो टेम्परेचर का रेगुलेशन का केंद्र है हाइपोथैलेमस, वो बाद में तो विकसित हो जाता है। आपको पता है जो मैं सरीसृप है, रेप्टाइल्स है, इनमें या एम्फीबियंस में ये हाइपोथैलेमस भाग डेवलप नहीं होता है। हाइपोथैलेमस वैसे पिट्यूटरी ग्लैंड को भी कंट्रोल करता है, इसलिए पीयूष ग्रंथि के ऊपर भी एक मास्टर होता है जिसको हम हाइपोथैलेमस कहते हैं, ब्रेन का पार्ट होता है। हाइपोथैलेमस से आपको पता है जीएनआरएच भी सीक्रेट होता है। जीएनआरएच दो हार्मोन्स को रेगुलेट करता है। आप बताएं देखें कौन कौन से हार्मोन्स को रेगुलेट करता है जीएनआरएच?
बिल्कुल सही है, एफएसएच और एलएच। एफएसएच और एलएच दोनों को क्या करता है ये? जीएनआरएच कंट्रोल करता है। बिल्कुल संदीप, मोनू सही है भैया। अंकित यादव बिल्कुल एफएसएच और एलएच। पवन ठीक है। हाँ भाई, तो जो सर्दियों में कुछ रेप्टाइल्स है आपको पता है, वो धरती की सतह पर रुकते नहीं है, वो कहीं न कहीं गहरे बिलों में छुप जाते हैं अंदर जा कर के। और आपने देखा होगा सांप भी सर्दियों में गायब हो जाता है, छिपकली भी ज़्यादातर, गिलहरी भी बहुत कड़ाके की ठंड होती है तब, क्योंकि इनके दिमाग में टेम्परेचर रेगुलेशन का जो सेंटर होता है हाइपोथैलेमस, वो डेवलप नहीं होता है। और इसी क्रिया को हम हिबरनेशन कहते हैं। हिबरनेशन का मतलब होता है शीत निष्क्रियता, हिबरनेशन, हिबरनेशन, हिबरनेशन। और एक होता है एस्टिवेशन। एस्टिवेशन का मतलब होता है ग्रीष्म निष्क्रियता, हिबरनेशन का मतलब होता है शीत निष्क्रियता। एस्टिवेशन कुछ फिश के द्वारा दर्शाया जाता है और हिबरनेशन जो है आपने देखा होगा मेंढक भी बिल्कुल गायब हो जाता है, यहाँ तक कि जो छोटे रेप्टाइल्स है वो सभी वो तेज ठंड में गायब हो जाते हैं। क्यों गायब हो जाते हैं? क्योंकि इनके शरीर में ये जो टेम्परेचर को रेगुलेट करने वाला नहीं होता, ये बिल्कुल वो समाधि की अवस्था में चले चले जाते हैं, चुप, ना तो खाना खाते हैं, हल्का हल्का सा सांस लेते हैं, बस इनका जीवन एक योगी संन्यासी साधु की तरह उस ठंड में कहीं गहरे बिल में निकलता है, चुप ऐसे बैठ जाते हैं ये, अपनी मेटाबॉलिक रिएक्शंस को बिल्कुल डाउन करके और निद्रा की अवस्था में ये चले जाते हैं, जिससे इनकी ऊर्जा से, इनके शरीर से ऊर्जा का लॉस, एनर्जी का लॉस बहुत कम होता है और ये लंबे समय तक जीवित रह पाते हैं। जैसे ही बरसात का टाइम आता है या फिर गर्मी का टाइम आता है, ये बाहर आ जाते हैं। तो हिबरनेशन और एस्टिवेशन भी हमने पढ़ा। अब आपको पता होना चाहिए भाई कि मुर्गी जो है उसका फीड कन्वर्जन रेशियो भी बहुत अच्छा होता है, एफसीआर। एफसीआर को आपको पता होगा, एफसीआर क्या होता है। जैसे हम उसको आउटपुट देते हैं, इनपुट देते हैं, उस इनपुट से इसका आउटपुट बहुत अच्छा आता है। और मुर्गी को लगभग टोटल जो खर्चा होता है पोल्ट्री इंडस्ट्री में, उसमें सेवेंटी परसेंट जो खर्चा होता है वो मुर्गी के खाने पर होता है, खाने पर होता है। और आ, एक डेफिनेशन और है हैचरी।
हैचरी क्या होती है? जहाँ पर हैचिंग की क्रिया होती है, हैचिंग, जहाँ पर हैचिंग होती है उनको हैचरी कहते हैं। हैचरी में क्या है, अंडे से क्या निकालते हैं, चूजा डेवलप एक चिक जो है वो बाहर आता है। अब मुर्गी को पालने के लिए देखिए दो सिस्टम अपनाए जाते हैं, एक तो <clears throat> डीप लिटर सिस्टम और एक आपने सुना होगा केज सिस्टम। तो ज़्यादातर जो अंडे देने वाली मुर्गियाँ हैं उनको केज में पाला जाता है, केज सिस्टम में पाला जाता है। केज के अंदर, केज का मतलब होता है पिंजरा, और पिंजरे में ये एग देती हैं, एग लेइंग करती हैं, इसमें ये अंडे सुरक्षित होते हैं, बिल्कुल सेफ रहते हैं। तो और केज में भी जो है अलग-अलग तरह के होते हैं, जैसे battery cage system, California cage, वो हम आगे पढ़ेंगे। अभी इससे जुड़ी हुई एक बीमारी हम पढ़ते हैं, एक तो होती है केज लेयर पैरालिसिस और एक होती है केज लेयर फैटीग। दोनों का आप बताएँगे कौन-कौन से विटामिन की कमी से केज लेयर पैरालिसिस और केज लेयर फैटीग होती है। बताइए भाई, केज लेयर फैटीग किस विटामिन की डेफिशिएंसी से होती है? बिल्कुल केज लेयर पैरालिसिस होता है विटामिन डी की कमी से, मोनू गुजर ने बताया, और केज लेयर फटीग होता है विटामिन सी की कमी से। ठीक है भाई, तीनों बच्चों, अंकित का, अजय का, इन सभी का बिल्कुल आंसर सही है। <clears throat> हाँ भाई, अगला हमारा इससे क्वेश्चन रहेगा, हम कुछ विटामिन्स को डिस्कस कर लेते हैं। तो इसका पोल्ट्री से क्या संबंध है? तो आपको पता है जो अंडा होता है, अंडे का जो योक होता है किस कलर का होता है? पीले रंग का। और ये जो पीले रंग का होता है वो कौन से पिगमेंट के कारण होता है? वो होता है जेंथोफिल। जेंथोफिल पिगमेंट के कारण होता है। और ये जेंथोफिल जो है कहाँ से आता है? जब हम मुर्गी को ज़्यादातर किस पर रखते हैं? मक्का पर। मक्का हम चुगाते हैं या मेज का कोई चुर्रा या मेज का पिसा हुआ रूप, ग्राइंड रूप हम मुर्गी को खिलाते हैं। तो उस कंडीशन में मक्का के अंदर जो जिया जेंथिन या जेंथोफिल्स होते हैं वो मुर्गी के शरीर में जाते हैं और ये जो पीतक होता है अंडे का बीच वाला भाग, इसमें जेंथोफिल्स की अधिकता होती है। यानी <clears throat> एक मुर्गी को आपने बाजरा खिलाया, एक मुर्गी को आपने मक्का खिलाई, दोनों में से जिस मुर्गी को मक्का खिलाते हैं उसका जो एग का योक है वो बहुत ज़्यादा येलो होता है। उसका कारण आपको बता दिया कि मक्का में जेंथोफिल्स के रूप में जिया जेंथिन होता है। जिया जेंथिन एक पिगमेंट होता है जो कि पोल्ट्री यहाँ पर इसको अपने योक के कलर देने में करती है। बाजरा अगर हम पोल्ट्री को खिलाते हैं तो ये ब्लैक भी हो जाता है, डार्क कलर का हो जाता है। आपको पता है बाजरे में आयरन की अधिकता होती है, फेरस की अधिकता होती है। और मक्का के अंदर एक प्रोटीन पाई जाती है, उसको क्या कहते हैं भाई बताएँ? मक्का के अंदर एक प्रोटीन पाई जाती है, उस प्रोटीन को क्या कहते हैं? नहीं बताया। जीन प्रोटीन पाई जाती है, जीन। मक्का में कौन सी प्रोटीन पाई जाती है? जीन प्रोटीन पाई जाती है, जीन। <clears throat> जब बात चले तो आसपास की चीजें भी याद कर लेनी चाहिए। मक्का में कौन सी जीन प्रोटीन पाई जाती है, क्योंकि जिया मेज इसका बॉटनिकल नेम होता है, जिया मेज। अब हम कुछ क्वेश्चंस के साथ इस क्लास की एंडिंग करेंगे, तो एक बार आपकी पुरानी नॉलेज ले लेते हैं। बताएँ भाई, आ, लड़ाकू मुर्गा किसको कहते हैं? लड़ाकू मुर्गा। आप आंसर देते जाइए, मैं यहाँ क्वेश्चन लिखता जाऊं जा रहा हूँ। संदीप पाटीदार बिल्कुल सभी का सही है। हाँ भाई, चितागोंग जो मुर्गा है, पोल्ट्री की जो ब्रीड है चितागोंग, इस चितागोंग का एक नाम और है। बिल्कुल असील तो आप सभी का सही है, इसको क्या कहते हैं? असील। चितागोंग का एक नाम और है मलाया, बिल्कुल सही है। संदीप ने सबसे फास्ट आंसर दिया, मलाया भी कहते हैं इसको। अगला क्वेश्चन हमारा रहेगा इसमें, स्पर कहाँ पर विकसित होता है? स्पर कौन सी बोन पर मुर्गे में स्पर डेवलप होता है जिसके कारण ये जो है असील जो लड़ाई करता है। आपको पता होगा मुर्गी के पैर में इस तरह से चार अंगुलियां होती हैं और यहाँ पर एक बोनी प्रोसेस होती है इस तरह से शंकुनुमा, इसको स्पर कहते हैं। और इसी स्पर के कारण ये लड़ता है। बिल्कुल संदीप का आंसर बिल्कुल सही है, टार्सो मेटाटार्सल बोन पर। कौन सी बोन पर होता है? टार्सो मेटाटार्सल। ये दोनों जुड़ जाती है भाई, ये दोनों टार्सल हड्डी और मेटाटार्सल हड्डियाँ जुड़ करके टार्सो मेटाटार्सल हड्डी बनाती है मुर्गी में। और एक चीज और बताएँ, मुर्गी की सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? पोल्ट्री की सबसे लॉन्गेस्ट बोन, लॉन्गेस्ट बोन। बिल्कुल मोनू और पवन और संदीप तीनों का सही आंसर है, बिल्कुल सही है। टीबियो टार्सल, टीबियो फिबुला नहीं भाई, टीबियो टार्सल, टीबियो टार्सल, टीबियो फिबुला थोड़ी हो जाएगी, टीबियो टार्सल होगी, क्योंकि टीबिया हड्डी के साथ टार्सल हड्डी जुड़ जाती है, तो इसको हम बोलते हैं टीबियो टार्सल। अगला बताएं भाई, हाँ, मुर्गी की जो माउथ कैविटी होती है वो त्रिकोणाकार होती है, त्रिकोणाकार, और त्रिकोणाकार ही मुख गुहा और त्रिकोणाकार ही ट्रायंगुलर, ट्रायंगुलर जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं, इसी तरह की इसकी जीभ होती है। ट्रायंगुलर ही तो जीभ, ट्रायंगुलर ही माउथ कैविटी होती है। और इसकी बीक भी कैसी होती है? ट्रायंगुलर। और आपको पता है इसमें मुर्गी में क्या नहीं पाए जाते? दांत नहीं पाए जाते। इस वजह से दे-, देखिए इस तरह से ये ग्रासनाल और ये क्रॉप, इस क्रॉप के बाद ये प्रोवेंट्रिकुलस और ये हो गया गिजार्ड और ये होती है इंटेस्टाइन। इस तरह से इसका पोल्ट्री का क्या होता है? डाइजेस्टिव सिस्टम होता है। यहाँ आप देखिए ये वाला जो भाग है ये क्रॉप कहलाता है, और कबूतर में इस क्रॉप से एक सीक्रेशन निकलता है, उसको कबूतर क्या करता है, अपने कबूतरी अपने चूजों को अपने मुंह से खिला, अ, पिलाती है। तो ऐसे सीक्रेशन को जो कि पौष्टिक होता है, न्यूट्रिटिव होता है, जिसमें कुछ पोषक पदार्थ पाए जाते हैं, इसको पिजन मिल्क बोलते हैं। पिजन मिल्क, कबूतर का दूध। तो कबूतर का दूध कोई स्तन ग्रंथियां नहीं पाई जाती कबूतर में जिससे वो दूध देगा। कबूतर का जो दूध है कबूतर की क्रॉप से निकला हुआ स्राव होता है। आगे हम बात करें, ये जो है ये वाला भाग ये प्रोवेंट्रिकुलस कहलाता है। प्रोवेंट्रिकुलस यानी इसको हम ट्रू स्टमक भी कहते हैं, ट्रू स्टमक। और इसके बाद ये वाला भाग है ये वेंट्रिकुलस कहलाता है। आपको पता है ये गिजार्ड है, इसको हम वेंट्रिकुलस भी कहते हैं, इसको हम प्रेषणी भी कहते हैं। इस प्रेषणी में दा-, दानों की पिसाई होती है।
और जब हम मुर्गी को दाना चुगाते हैं तो उस दाने में कुछ कंकड़ पत्थर भी मिला देते हैं। उन कंकड़ पत्थरों को जिनमें कैल्शियम की पूर्ति करने के लिए कैल्शियम कार्बोनेट होता है, उनको क्या कहते हैं भाई? सभी को पता होगा। उनको हम क्या कहते हैं? उनको हम कहते हैं ग्रिट। ग्रिट कहते हैं। तो ग्रिट मुर्गी को हम चुगा देते हैं दाने के साथ में। और यहाँ पर चूंकि ये वाला भाग है प्रोवेंट्रिकुलस, ये ग्लैंडुलर स्टमक है, इसको हम ट्रू स्टमक भी कहते हैं, मुर्गी का सत्यामाशय। और ये नॉन ग्लैंडुलर होता है, ये इसमें जो अंदर की लेयर जो होती है वो काफ़ी कठोर होती है और किरेटिन के जमाव के कारण, और इसमें दानों की पिसाई की जाती है। इसकी दीवार में मसल्स काफ़ी डेवलप होती है जिसमें संकुचन होता है और ये भोज्य पदार्थों को बिल्कुल बारीक पीस देता है। इसको हम गिजाड़ या प्रेषणी कहते हैं। इसके बाद भोजन को इंटेस्टाइन के अंदर डाल दिया जाता है। इंटेस्टाइन में यहाँ पर इस तरह से दो सीका भी पाए जाते हैं और बाद में एक कॉमन मार्क जिसको हम क्लोइका कहते हैं, इससे बीट के रूप में जो मल है वो मूत्र के साथ में उत्सर्जित होता है। और मुर्गी में जो उत्सर्जी पदार्थ होता है वो यूरिक एसिड होता है। मुर्गी एक यूरिकोटेलिक जीव है, यानी अपने उत्सर्जी पदार्थ के रूप में यूरिक एसिड को निकालती है, जो कि बीट के साथ में पेस्ट के रूप में निकलता है, पेस्ट के रूप में बाहर निकलता है। यूरिक एसिड कम विषैला या कम जहरीला होता है, जिसके मेटाबॉलिज्म के लिए मोलिब्डेनम जरूरत जरूरी होता है। और मैमल्स में आपने देखा होगा इसी यूरिक एसिड के क्रिस्टल बन जाते हैं जॉइंट्स में, जिसके कारण गाउट या गठिया हो जाता है। यूरिक एसिड के मेटाबॉलिज्म में एक तत्व आवश्यक होता है मोलिब्डेनम, ये ध्यान रखना है। और जेंथिन ऑक्सीडेज नाम का एक एंजाइम होता है, उसी की वजह से यूरिक एसिड का मेटाबॉलिज्म होता है। तो आज की क्लास काफ़ी हो चुकी है और क्लास का टाइम यही लगभग रहेगा, सात बजे का ही रहेगा भाई।